देवाधिदेव भगवान शंकर। भगवान शंकर का स्मरण होते ही एक वाक्य स्मरण में जुड़ जाता है, सत्यम शिवम सुंदरम। अर्थात जहां सत्य है वहीं शिव हैं और जहां शिव हैं वहीं सौंदर्य भी है। सौंदर्य की चर्चा आते ही अनायास ही स्मरण में आता है हिमाचल। हिमाचल प्रदेश यानी देवभूमि। हिमाचल प्रदेश अपनी गरिमा, सुंदरता और पवित्रता के कारण देवनगरी के नाम से भी विख्यात है। परमेश्वर महादेव के भी मंदिर हैं।
कहते हैं हिंदुस्तान के अंदर में ये धर्मराज जी का एक ही मंदिर है और जो इतिहासकार हुए हैं उनका अपना अपना लेख है, कोई कभी का बताता है तो कोई कभी का बताता है, लेकिन सही स्थिति इसकी सतयुग की है। तो ये धर्मराज जी का नौनाथ 84 सिद्धों से संबंधित होने के साथ धर्मराज जी आए थे, फिर यहाँ स्थापित हुए हैं। हिंदुस्तान के अंदर ये एक ही मठ है, एक ही जगह है धर्मराज जी की, दूसरी कोई जगह नहीं। तो ये जगह जो है शिव भूमि कहलाई, कैलाश की भूमि कहलाई है। यहाँ से 26 किलोमीटर कैलाश है, जिसको Manimahesh कहते हैं। रात को वहां दर्शन भी हो जाते हैं, भाग्यशाली अगर रुकता हो जागता हो तो Mani के दर्शन भी हो जाते हैं। और इस साल तो बहुत खुले दर्शन हुए, जो भी यात्री आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि बहुत खुले दर्शन हो रहे हैं। अब रही बात दूसरी, तो कहते हैं कि रितम पिबंतो सुकृतस्य लोकी गुहांग प्रविष्टो परमे प्रालब्धे छाया तपो ब्रह्म विदो वदंती पंचांगने चित्रनाचिकेता। समय अपना काम करता, समय बलवान है, लौकिक भाषा में भी कहते हैं, समय अपना काम करता है। इस जगह की भी जैसा जैसा समय होता गया वैसे वैसे इसका उत्थान और पतन भी होता गया। संसार के अंदर शैल ब्रह्मा नाम का एक राजा आया था, जिसकी शिवजी महाराज ने कोर्ट ठीक की थी।
उन्होंने फिर इन मंदिरों की स्थापना की, अपनी राजधानी यहाँ बनाई सन 7 के अंदर, 7वीं शताब्दी। उसके बाद में उनको आदेश हुआ कि यहाँ से अपनी राजधानी तुम ले जाओ, तो वो ले गए नीचे। फिर उन्होंने अपनी राजधानी अपनी लड़की के नाम से बसाई, जिसका नाम रखा चंबा, और उनकी लड़की का राजकुमारी का नाम था चंपावती, जिसकी समाधि भी। फिर समय एक ऐसा आ गया कि सब खंडन मंडन हो गया था। अब इनका जीर्णोद्धार भी बहुत जरूरी था और एक सिद्ध भी कम थे। फिर उस समय के अंदर में वो एक सही समय न मैं बता सकता न कोई कि तपस्वी जी महाराज श्री जयकृष्ण जी महाराज नागा बाबा जिनको कहते हैं और जिनकी यहाँ समाधि है, वो तपस्या करने यहाँ आए थे। कैलाशपति का उनको आदेश हुआ कि अब भरमौर का जीर्णोद्धार करो और भरमौर का उत्थान करो। तो आप जो हैं कैलाश से नीचे आए, यहाँ आकर के ये दसनामी अखाड़ा है, धर्मराज जी का स्थान भी है और इसको दसनामी अखाड़ा भी कहते हैं। तो समय जैसा जैसा पलटा खाता गया वैसे वैसे इस 84 का भी और इस कैलाश भूमि का भी उत्थान और पतन होता है। और धर्मराज जी का मंदिर जो है वो हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ ये एक ही, कहते हैं मरने के बाद भी यहाँ हाजिरी लगती है। हाँ हाँ, आज भी प्रमाण है इस बात का। अगर कोई कहता है कि ऐसा नहीं है तो बैठे मेरे पास, प्रमाण मिलेगा उसको। आज भी ऐसा है। अब कैलाश के अंदर में बहुत से भगत ऐसे जाते हैं कि वहां कुछ नहीं है जी, पत्थर पड़े हैं, ऐसा वैसा। मैं कहता हूं कि रात को जाकर के देखो, जागरण करके देखो। जिस लाइट की तलाश के अंदर में योगी भटकते, सारे भटकते, उस लाइट के दर्शन यहाँ होंगे। अब ये धर्मराज जी जो है ना, इनके सामने एक यंत्र बना हुआ है सीढ़ियों की, पहली सीढ़ी के ऊपर ऊपर ही। कहते हैं कोई पुण्य आत्मा जब शरीर छोड़ती है तो उसको इस यंत्र पे लाके खड़ा किया जाता है। इससे नीचे जो है चित्रगुप्त, जो आपका और हमारा सबका लेखा जोखा लिखते रहते। जब यमदूत इस शरीर को पकड़ करके लाके उनके हवाले करते हैं तो वो खड़े होकर के चोपड़ा खोल के जहां ये वो बना हुआ है बार सामने, वहां उस आत्मा को जो पाप आत्माएं होती है या कोई और ऐसी होती है, उनको वहां खड़ा किया जाता है। वहां से वो उसका सुनाते हैं और पूछते हैं। धर्मराज दादा यहाँ से हुक्म करते हैं। ये ढाई पौड़ी भी कहलाई है, इसको क्या कहते हैं, ढाई पौड़ी भी कहते हैं। 84 लाख जोड़ियों की पौड़ी है और एक अधोगति की आत्मा की आदि पौड़ी जो है वो अधोगति आत्मा की पौड़ी, जो अधोगति में जीव जाते आदि उन्हीं आत्माओं के लिए हैं जो आपघात करके यानी आत्महत्याएं कर जाते हैं, ऐसा उनके लिए वो आदि पौड़ी है। फिर वो आत्माएं भटकती रहती है, जैसे अपने कहते हैं भूत हो गए, प्रेत हो गए, है ना। तो सामने है चित्रगुप्त जी, वहां से वो बताते हैं कि इस नाम का ये जीव आया है। यहाँ से धर्मराज जी उसके लिए फैसला सुनाते हैं और हुक्म करते हैं कि इनको इस जगह पे भेजा जाए। है धर्मराज जी की जगह हिंदुस्तान के अंदर एक ही है, बहुत चेतन है, मानो तो देव नहीं तो पत्थर। हाँ हाँ। <laughs> वैसे तो हिंदू संस्कृति बहुत सूक्ष्म से सूक्ष्म है और विशाल से विशाल है। अब दो ही शब्दों के अंदर हर बात को खुलासा कर दिया, खत्म कर दिया। ए आत्मा है ब्रह्म, यही आत्मा को ब्रह्म समझ करके इसकी उपासना कर लो, तुम्हें किसी चीज की उपासना करने की आवश्यकता ही नहीं है।
इसी 84 प्रांगण में पुरुष तपस्वी श्री जय कृष्ण गिरी जी की भी समाधि है। 84 मंदिर में इन दिनों श्रद्धालुओं की भीड़ से एक मेले का अनुभव होने लगता है। शिव भक्ति में लीन ये शिव भक्त भगवान शिव के डमरू को बजा रहा है, मानो आज डमरू भी कह रहा हो, भोले भोले भोले।
जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले घनेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमन्निनादमड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिवं। जटाकटाह सम्भ्रम भ्रमन्निलिम्ब निर्झरी विलोलवीचि वल्लरी विराजमानमूर्धनि धगद्धगद्धगज्ज्वलल्ललाटपट्टपावके किशोरचन्द्रशेखरे रति प्रतिक्षणं मम।
धराधरेन्द्र नन्दिनी विलासबन्धु बन्धुर स्फुरद्दिगन्त सन्तति प्रमोदमान मानसे कृपाकटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुर्धरापदि क्वचिद्दिगम्बरे मनो विनोद मे तु वस्मि। जटाभुजङ्ग पिङ्गळ स्फुरत्फणामणिप्रभा कदम्ब कुङ्कुमद्रव प्रलिप्त दिव्यधूमुखे मदान्त सिन्दुर स्फुरत्पगुत्तरीय मेदुरे मनो विनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतभर्तरी। ॐ नमः शिवाय। सदाशिवं भजाम्यहं, सदाशिवं भजाम्यहम्। ॐ नमः शिवाय। सहस्रलोचन प्रभृत्य शेषलेख शेखर प्रसूलधूलिधोरणी विधूसराङ्घ्रिपीठं भुजङ्गराजमालया निबद्धजाटजूटक श्रियै चिराय जायतां चकोरबन्धुशेखर। ललाटचत्वरज्वलद्धनञ्जयस्फुलिङ्गपाणिपीतपञ्चसायकं नमन्निलिम्पनायकं सुधामयूखलेखया विराजमानशेखरं महाकपालिसम्पदे शिरोजटारमद्भुता। करालभालपट्टिका दगद्दगद्दगज्ज्वलद्धनञ्जयाहुतीकृत प्रचण्ड पञ्चसायके राघवेन्द्र नन्दिनी कुचाग्रचित्रपत्रकार कल्पनैकशिल्पिनी त्रिलोचने रतिर्मम। नवीन मेघमण्डली निरुद्ध दुर्धर स्फुरद्गुहुनिशीतिनी समप्रबन्ध बद्ध कन्दर निलिम्प निर्झरीधरस्तनोतु कृत्ति सिन्धुर कलानिधान बन्धुर श्रियं जगद्धुरन्धर। प्रफुल्लनीलपङ्कज प्रपञ्चकालिमप्रभावलम्बिकण्टकन्दलि रुचिप्रबद्धकन्दरं मरच्चिदं पुरच्चिदं भवच्चिदं मखच्चिदं गजच्चिदान्तकच्चिदं तमन्तकच्चिदं भजे।
अखर्व सर्वमङ्गला कलाकदम्बमञ्जरी रसप्रवाहमाधुरी विजृम्भणामधुव्रतम् मरान्तकं पुरान्तकं भवान्तकं मखान्तकं गजान्तकान्धकान्तकं तमन्तकान्तकं भजे। जयत्पदप्रविभ्रमप्रवद्भुजङ्गमश्वथ विनिर्गमत्क्रमस्फुरत्करालबालहव्यभामितिमितिमिध्वनन्मृदङ्गतुङ्गमङ्गल ध्वनिक्रम प्रवर्तित प्रचण्डताण्डव शिव। त्रिशक्तिचक्रकल्पयोर्भुजङ्गमौक्तिकस्रजो गरिष्ठरत्नलोष्टयो सुहृद्विपक्षपक्षयो कर्णारविन्दचक्षुषो प्रजामही महेन्द्रयो नमः प्रवृत्तिकः कदा सदा शिवं भजाम्यहम्। कदा निलिम्पनिर्झरी निकुञ्जकोटरे वसन् विमुक्तदुर्मति सदा शिरस्तमञ्जलिं वहन् निलोललोललोचनोललामबालनर्तक शिवेति मन्त्रमुच्चरन् कदा सुखी भवाम्यहम्। इमं हि नित्यमेव मुक्तमुत्तमोत्तमं स्तवं पठन् स्मरन् ब्रुवन् नरो विशुद्धिमेति सन्ततं हरे गुरौ सुभक्तिमाशु याति नान्यथा गतिं विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनं विमोहनं हि देहिनां सुशङ्करस्य चिन्तनम्।